हेलो फ्रेंड्स, Bright E-LEARNING के यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। जी हाँ फ्रेंड्स, आज हम देखेंगे कि GST के अंदर Reverse Charge क्या होता है, RCM क्या होता है, उसकी डेफिनेशन समझेंगे और उसके बाद जो क्वेश्चन है वो क्वेश्चंस करेंगे। तो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट यहाँ पे दे रखा है RCM, फुल फॉर्म होती है Reverse Charge Mechanism. यहाँ दे रखा है कि GST में सामान्य सप्लायर यानी वस्तु या सेवाओं को बेचने वाला व्यक्ति कस्टमर से GST चार्ज करता है और सरकार को जमा करवाता है, लेकिन कुछ परिस्थितियों में GST की जिम्मेदारी सप्लायर पर न होकर रिसीवर यानी वस्तु या सेवाओं को खरीदने वाले व्यक्ति पर होती है, उसे ही Reverse Charge Mechanism कहते हैं, मतलब RCM कहते हैं। यहाँ पे नेक्स्ट दे रखा है कि रिवर्स चार्ज में क्रेता ने जितनी वैल्यू की सर्विस इंपोर्ट की है उस पे वह GST कैलकुलेट करके सरकार को जमा करवाएगा। एग्जाम्पल फर्स्ट यहाँ दे रखा है कि जब कोई रजिस्टर्ड पर्सन किसी अनरजिस्टर्ड पर्सन से माल खरीदता है तो उस रजिस्टर्ड पर्सन खरीदने वाले का उत्तरदायित्व है कि वह RCM के जरिए क्या जमा कराएगा, टैक्स जमा करवाएगा। नेक्स्ट यहाँ दे रखा है रिवर्स चार्ज में GST रजिस्ट्रेशन। तो सामान्य रूप से GST में रजिस्ट्रेशन करवाने की आवश्यकता तब होती है जब उसका वार्षिक विक्रय छूट सीमा यानी कि 40 लाख रुपए और उत्तरी पूर्वी राज्यों में 20 लाख रुपए और सर्विस के केस में 20 लाख रुपए से अधिक हो। लेकिन अगर कोई व्यक्ति रिवर्स चार्ज के अंतर्गत लाइबल है तो उसे रजिस्ट्रेशन करवाना पड़ेगा, चाहे उसकी एनुअली सेल्स GST की छूट सीमा से कम क्यों ना हो। एग्जाम्पल नंबर सेकंड, उदाहरण के लिए अगर कोई ट्रांसपोर्ट कंपनी किसी व्यापारी को सेवाएं देती है तो उस व्यापारी को उस ट्रांसपोर्ट चार्ज पे GST जमा करवाना पड़ेगा। और मोस्ट इम्पोर्टेंट यहाँ पे है कि RCM जो होता है उसका इनपुट मिल जाता है, भाई जो टैक्स जमा करवाते हैं RCM के जरिए उसका इनपुट मिल जाता है। फर्स्ट कंडीशन आती है RCM Unregistered पर्सन के केस में। तो यार रमेश जो अनरजिस्टर्ड पर्सन है से मोहन जो रजिस्टर्ड पर्सन है माल खरीद रहा है, तो यहाँ पे रमेश अनरजिस्टर्ड पर्सन है और मोहन रजिस्टर्ड पर्सन है। तो यहाँ पे आइटम दे रखा है क्रीम, क्वांटिटी दे रखी है और रेट दे रखी है, GST रेट यहाँ पे दे रखी है सिक्स सिक्स परसेंट। और RCM की एंट्री जो मोहन परचेज करने वाला है वो अपनी बुक्स में करेगा एफ सेवन में, जिसमें एस जी एस टी रिसीवेबल आएगा, जो अमाउंट होगा वो लिख देंगे। सी जी एस टी रिसीवेबल का जो अमाउंट होगा तो यहाँ पे पाँच हज़ार इंटू सिक्सटी जो रेट दे रखी है तीन लाख रुपये होगा, तीन लाख का यहाँ अठारह अठारह परसेंट निकला हुआ है। To R C M S G S T, to R C M C G S T और RCM जो अमाउंट है उसका पेमेंट की एंट्री एफ फाइव में करेंगे, जिसमें S G S T R C M C G S T R C M to cashier bank करेंगे। सबसे पहले गेटवे ऑफ टैली में चलते हैं और यहाँ पे लेजर्स में जाके लेजर्स खरीद करेंगे। तो यहाँ रमेश से माल खरीद रहे हैं तो यहाँ पे फर्स्ट लेजर बन जाएगा रमेश का, जो अंडर जाएगा संडे क्रेडिटर। रमेश का एड्रेस लिखेंगे और यहाँ पे बाई मिस्टेक ये GST नंबर लिख दिए गए हैं, तो यहाँ पे वैसे GST नंबर नहीं होंगे रमेश के पास, और एंटर करके एक्सेप्ट कर देंगे। इसके बाद क्वेश्चंस में जो दे रखा है वो बनेगा, तो एक परचेज का लेजर बनेगा जो अंडर जाएगा परचेज अकाउंट, और एंटर करके एक्सेप्ट कर देंगे। नेक्स्ट यहाँ पे रिसीवेबल के लिए लेजर बनेगा, तो फर्स्ट यहाँ पे बनेगा एस GST receivable जो अंडर जाएगा ड्यूटीज एंड टैक्सेज में, और GST, और यहाँ पे रेट फिक्स नहीं है तो रेट नहीं लिखेंगे, एंटर करके एक्सेप्ट करेंगे। सेकंड यहाँ पे सी GST रिसीवेबल का लेजर बनाएंगे जो अंडर जाएगा ड्यूटीज एंड टैक्सेज में, और यहाँ पे भी GST सेंट्रल टैक्स, और यहाँ पे भी रेट नहीं लिखेंगे, एंटर करके एक्सेप्ट करवाएंगे। नेक्स्ट यहाँ पे RCM SGST जो जाएगा अंडर करंट लाइबिलिटीज में, तो यहाँ पे RCM SGST का लेजर बनाएंगे जो अंडर जा रहा है करंट लाइबिलिटीज, क्योंकि यहाँ पे अपना दायित्व है कि RCM के जरिए जो टैक्स बन रहा है उसको पे करेंगे। और सेकंड यहाँ पे बनेगा RCM CGST जो जाएगा अंडर वही करंट लाइबिलिटीज, और एंटर करके एक्सेप्ट कर देंगे। नेक्स्ट यहाँ पे सुरेश को माल बेचा तो सुरेश का लेजर बनेगा। अब केवल RCM purchase में होता है, सेल्स में कोई RCM नहीं होता, तो सुरेश अंडर जाएगा सन्ड्री डेटर, और यहाँ पे सुरेश का एड्रेस लिखेंगे, और एड्रेस लिखने के बाद यहाँ सुरेश के जो GST नंबर दे रखे हैं वो लिखेंगे। फर्स्ट यहाँ पे रमेश के GST नंबर लिखे थे वो सही नहीं थे क्योंकि Unregistered पर्सन था, लेकिन गलती से लिख गए थे। यहाँ पे सुरेश के GST नंबर लिख के एंटर करके एक्सेप्ट करेंगे। इसके बाद सेल्स का लेजर बनेगा जो अंडर जाएगा सेल्स अकाउंट में। इसके बाद आउटपुट SGST का लेजर बनेगा और एट द रेट यहाँ सिक्स परसेंट दे रखा है, तो output S G S T at the rate six percent जो जाएगा ड्यूटीज एंड टैक्सेज में, जो अंडर जाएगा ड्यूटीज एंड टैक्सेज में। और यहाँ पे GST सेलेक्ट करेंगे, स्टेट टैक्स सिक्स परसेंट और एंटर करके एक्सेप्ट करेंगे। ऐसे आउटपुट CGST का लेजर बनेगा, output C G S T at the rate six percent जो जाएगा ड्यूटीज एंड टैक्सेज में, GST और सेंट्रल टैक्स सिक्स परसेंट एंटर और एक्सेप्ट। नेक्स्ट यहाँ पे इन्वेंट्री मास्टर में जाएंगे, सबसे पहले ग्रुप बनेगा तो ग्रुप यहाँ पे आयरन है और एंटर करके एक्सेप्ट करेंगे। यूनिट यहाँ पे जो दे रखा है वो लिखेंगे, तो यूनिट यहाँ पे नहीं दे रखा इसलिए के जी एस मान रहे हैं, अज्यूम कर रहे हैं, तो यहाँ पे के जी एस यूनिट मान लेंगे और एंटर करके एक्सेप्ट कर देंगे। स्टॉक आइटम बनाएंगे तो यहाँ पे क्रिप लिखा हुआ है तो यहाँ पे डायरेक्टली क्रिप लिख देंगे और आयरन सेलेक्ट करेंगे, यहाँ पे के जी एस लिख देंगे। यहाँ पे सेट ऑल्टर GST डिटेल को यस करेंगे, on value taxable alt W और यहाँ पे applicable from first April. H S N code भी नहीं दे रखा तो यहाँ मन से एच एस एन कोड लिख देते हैं, तो यहाँ पे एच एस एन कोड मान लेते हैं डबल एट डबल सेवन और लास्ट में दे रखा है सेट ऑल्टर GST डिटेल, जिसमें यहाँ पे GST की जो रेट दे रखी है वो है ट्वेल्व परसेंट, तो यहाँ पे आई जी एस टी में ट्वेल्व परसेंट आ जाएगा क्योंकि six percent S G S T है, सिक्स परसेंट सी जी एस टी है, तो ट्वेल्व परसेंट आई जी एस टी लिख देंगे और एंटर करके एक्सेप्ट कर देंगे। इसके बाद गेटवे ऑफ टैली में जाएंगे, वाउचर्स में जाएंगे और यहाँ पे सबसे पहले RCM purchase की एंट्री करेंगे, तो यहाँ पे पार्टी रमेश सेलेक्ट करेंगे, परचेज, और यहाँ पे क्रिप जो दे रखा है वो सेलेक्ट कर लेंगे। क्वांटिटी यहाँ पे फाइव थाउजेंड दे रखी है तो फाइव थाउजेंड यहाँ पे क्वांटिटी लिख देंगे। रेट दे रखी है sixty rupees, sixty rupees rate लिख दिए तो यहाँ पे अमाउंट आ गया। अब रमेश यहाँ Unregistered पर्सन मान रहे हैं तो यहाँ पे GST नहीं लगाएंगे क्योंकि उसके पास GST नंबर नहीं है, GST नंबर नहीं है तो GST नहीं लगाएंगे और एंटर करके एक्सेप्ट करेंगे। सेकंड यहाँ पे एफ सेवन में एंट्री पास करेंगे तो यहाँ पे S G S T receivable amount यहाँ पे five thousand quantity into sixty rupees rate है तो थ्री लाख टोटल अमाउंट हुआ, थ्री लाख का six six percent eighteen thousand, eighteen thousand हो गया, तो S G S T receivable eighteen thousand हो गया। फिर डी आर करेंगे और C G S T receivable eighteen thousand जो दे रखा है वो लिख के एंटर करके नेक्स्ट यहाँ पे R C M S G S T select करेंगे, वही एटीन थाउजेंड और लास्ट में यहाँ पे R C M C G S T select कर देंगे एटीन थाउजेंड और एंटर करके एक्सेप्ट कर देंगे। इसके बाद जो RCM का बैलेंस है वो चेक करने के लिए बैलेंस शीट में जाएंगे, करंट लाइबिलिटीज में जाएंगे, तो यहाँ पे RCM S G S T, R C M C G S T का अमाउंट दे रखा है। अब इस RCM को पेमेंट करने के लिए वाउचर्स में जाएंगे, एफ फाइव में जाएंगे और यहाँ पे लेजर क्रिएट करेंगे। तो पहला यहाँ केस का लेजर हटा हुआ था तो केस का लेजर यहाँ पे मैंने बना लिया। वैसे नॉर्मली केस का लेजर बना होता है लेकिन बाई डिफ़ॉल्ट यहाँ डिलीट हो गया था इसलिए अगेन बनाया। R C M S G S T eighteen thousand और R C M C G S T eighteen thousand.
इसके बाद बैलेंस शीट में जाएंगे तो बैलेंस शीट में करंट लाइबिलिटीज़ के अंदर ड्यूटीज एंड टैक्सेज में रिसीवेबल का बैलेंस हो गया। तो रिसीवेबल एक प्रकार का इनपुट बैलेंस होता है। तो जैसे ही RCM का पेमेंट करते हैं रिसीवेबल में अपने अमाउंट शो कर गया। अब इसके बाद सेल्स के एंट्री करेंगे तो वाउचर्स में जाएंगे, अगेन एफ एट सेलेक्ट करेंगे। एफ एट में जाने के बाद यहाँ पे सेल्स लेजर में सेल्स सेलेक्ट कर देंगे। नेम ऑफ आइटम जो दे रखा है यहाँ पे क्रिप, तो वहाँ पे क्रिप लिख देंगे। इसके बाद क्वांटिटी दे रखी है तो क्वांटिटी लिख देंगे। क्वांटिटी सेम क्वांटिटी है जो परचेज में थी फाइव थाउजेंड, रेट सेम है तो रेट भी सेम लिख देंगे। एंटर करके यहाँ आउटपुट, एंटर करके यहाँ output S G S T six percent और output C G S T six percent select कर लेंगे और एंटर करके एक्सेप्ट कर देंगे। तो RCM केवल परचेज में होता है, सेल्स में नॉर्मली सेल्स के एंट्री करते हैं GST लगा के। इसके बाद गेट ऑफ टैली में जाते हैं और बैलेंस शीट में जाएंगे तो करंट लाइबिलिटीज़ के अंदर ड्यूटीज एंड टैक्सेज के अंदर एक तो रिसीवेबल का अमाउंट शो हो रहा है, एक हो रहा है आउटपुट का। तो आउटपुट को एडजस्ट करेंगे रिसीवेबल से यहाँ पे। तो आउटपुट को एडजस्ट करने के लिए जाएंगे वाउचर्स के अंदर और एफ सेवन में एडजस्टमेंट की एंट्री पास करेंगे। तो आउटपुट एस जी एस टी यहाँ पे दे रखा है एटीन थाउजेंड, वो लिख देंगे। Output C G S T amount वही दे रखा है एटीन थाउजेंड और यहाँ पे क्रेडिट में इनपुट की जगह यहाँ रिसीवेबल का बैलेंस है, क्योंकि RCM में रिसीवेबल का अमाउंट आया था, तो यहाँ S G S T receivable eighteen thousand, C G S T receivable eighteen thousand और एंटर करके एक्सेप्ट कर दिए। इसके बाद अगेन देखने के लिए जाएंगे गेट ऑफ टैली और बैलेंस शीट में जाएंगे, बैलेंस करंट लाइबिलिटीज़, तो यहाँ पे जो अमाउंट दे रखा वो हट गया। इस प्रकार आउटपुट और रिसीवेबल को एडजस्ट किया जाता है।